हिंदुस्तान के सभी राजनितिक दलों के नेताओं के साथ हमारे समध अच्छे ही हैं और लोक तंत्र में हमारी दुश्वन ही नहीं होती हैं समध अच्छे होने ही चाहिए अब सवाल यह है कि मैं मेरे समधों को समालू कि उड़िशा के भाग्य की चिंता करू तब मैंने रास्ता चुना कि मैं उड़िशा के उजवल भविश्यकर के लिए अपने आपको खपा दूँगा उसके लिए मेरे समधों को मुझे अगर बली चढ़ाना पड़ेगा तो मैं उड़िशा की भलाई के लिए बली चढ़ाऊंगा और चुनाव के बाद मैं कन्विश्यकर करूंगा हरे कोग मुझे किसी की दुश्वन ही नहीं है लेकिन पचीस साल से उड़िशा में प्रगती नहीं हो और सब्चे बड़ी चिंता ऐसी है कि कुछ एक ऐसी टोली है जिसने पूरे उड़िशा की ववस्ता को कब्जा कर लिया है ऐसा लगता है पूरी ववस्ता को बंदक बना दिया है और जब इतना बंदक बना दिया है तो बहुत स्वाभाविक है कि उडिशा अगर उस बंदवनों से बहार आएगा तो उडिशा खिलेगा उडिशा की अस्मिता का सवाल है इतने प्राकुर्तिक समसादन है उडिशा के पास एक समरुद्ध राज्य के गरीब लोग देखकर के दुख होता है हिंदुस्तान के समरुद्न राज्यों में उडिशा है इतनी प्राकृती संपदा है और हिंदुस्तान के गरीब लोगों के राज्यों में भी उडिशा है तो इसके लिए सरकार जिम्मिवार है और इसलिए उडिशा के लोगों का उनका हग मिलना चाहिए उडिशा को उसकी अ और दस जुन को बीजेपी का मुक्हमंद्री उडिसा में शपत लेगा